नमस्कार, आप देख रहे हैं जम्मू परिवर्तन और मैं हूं विकास मनहास। तो अभी मैं हूं जीएमसी हॉस्पिटल डोडा में हूं और जहां पर हमारे फ्रंटलाइन लोग जो हैं हमेशा काम करने में जुटे हुए हैं, यानी इस कोविड के महामारी में, यानी वो जो सफाई करने वाले हैं, जो भी हॉस्पिटल के अंदर या बाहर जो भी चीज़ें हो रही हैं, वो सब लोग जो हैं आज प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं यहाँ पर। चलिए इन्हीं से जानते हैं कि क्या नाम है इनका और आखिर इनका प्रोटेस्ट करने का क्या मकसद है और इस महामारी के बीच में क्या दिक्कत जो है इनको सामने आ रही है। और बहुत सारे लोग जो हैं आपको इसमें दिखेंगे, कोई भी पीपी किट नहीं है इनके पास या कोई भी इस तरह से गोंद नहीं लगा हुआ है जिससे अपनी ये सुरक्षा कर पाएँ और साथ में अपने परिवार को भी सुरक्षित रख पाएँ। मैम, क्या नाम है आपका?
परवीना बेगम।
क्या हुआ है आपके साथ, मतलब क्यों आज आप मीडिया के सामने आ रहे हैं?
सर, हमें हुए दस दस साल काम करते हुए और दस सालों में इन्होंने हमें कोई पाँच पाँच हज़ार हमें सैलरी है, उससे पाँच हज़ार से हमें ये अंदर भी काम करवा रहे हैं और बाहर से भी एक्स्ट्रा काम करवा रहे हैं हमसे। जो काम हमारा नहीं है वही काम हमसे करवाया जा रहा है। और ये जिसको ठेका दिया हुआ है ये कचरा उठाने का, लेकिन वो काम भी हमसे ही करवा रहे हैं ये पाँच हज़ार पे। अगर कल हम कोविड में हमें कुछ हो जाएगा, हमें कौन सा बेनिफिट मिलेगा गवर्नमेंट से या हमें से? अब हमारा एक बंदा पॉजिटिव आया हुआ है, उसको कोई पूछ नहीं रहा है। हम उसको देखकर हम भी डर रहे हैं कि हमें पाँच हज़ार जो रेगुलाइज है उनको कोई भी नहीं पूछ रहा है, तो आगे हम पाँच हज़ार वाले को आगे डाल रहे हैं। ये क्यों? या तो हमें भी रेगुलाइज करें, कल हम कुछ हो जाएगा, चल हमारे बच्चों को तो बेनिफिट मिलेगा। हमें तो इस टाइम कोई बेनिफिट नहीं है।
आपने जिस तरह आपने जिस तरह से कहा कि हमसे जो है डबल काम लिया जा रहा है, मतलब किस तरह का डबल काम है, क्या चीज़ें हैं?
हाँ, डबल का डबल काम हम सुबह आठ बजे आते हैं और अपने वार्डों में काम करते हैं। जो हमें वार्ड मिल रहे हैं जिनमें हम काम कर रहे हैं, वो काम करवा के भी उसके बावजूद भी हमें वो काम करते होते हैं। दस साढ़े दस बजे हमें कॉल करता है किफ़ायतुल्ला कि वो कहता है कि चलो भाई आपकी गाड़ी भरनी है और दूसरा कहीं काम करवाएं, चाहे डस्टिंग हो या कहीं भी काम कर हो, ठीक में वहाँ ले चलता है। लेकिन हमें वो काम पूरा नहीं होता है, हम कैसे वो काम छोड़कर दूसरा काम करें? वो तो डबल काम हुआ ना हमसे करवाना, हम तो डबल काम कर रहे हैं।
बहुत सारे लोग आपके साथ ऐसे भी हैं जिनके पास कोई भी पीपी किट नहीं है, मतलब घर भी जाना होता है आपको तो बच्चों के पास भी मिलना होता है, तो तब कैसे क्या मैनेज कर लेते हैं?
हाँ
तो किसी को भी खतरा हो सकता है, जिस तरह से आपने बताया कि आप में से एक कोई ऐसा इंसान जो पॉजिटिव भी आया था।
सर ना, हाँ पॉजिटिव है, उनके पास ना हमारे पास यूनिफॉर्म है, ना हमारे कोई किट्स हैं, ना हमारे कोई गोंद है। ये गोंद भी हमें लड़ लड़ के जब किफ़ायत को लगा हम खड़े हो गए, हम काम नहीं करेंगे ऐसे, तब जाकर कहीं उसको बेचारे को गोंद एक दो एक गिने चुने गोंद दिए हुए हैं वो हमें दे रहा है। ना हमें वो साबुन मिलती है ना कुछ भी, को हाथ धोकर हम भी अपने बच्चों में जाएं। चलो हम तो बेचारे आएंगे पॉजिटिव, हमारे बच्चे थोड़ी खज्जल होने चाहिए। वो में ऐसे ही चले जाते हैं अपने घरों में भी, फिर घर में जाकर अपने साफ सफाई करते हैं बाहर, उसके बाद अपने बच्चों में जाते हैं।
चलिए कुछ और लोगों से भी बात करता हूँ। आपका क्या नाम है?
जी, मेरा नाम है शौकत अली।
कितना समय हो गया काम करते हुए?
अ, मैं इधर इस हॉस्पिटल में हुए कोई आठ साल मुझे हुए यहाँ पर।
आठवां साल चल रहा है हम इधर।
कितनी सैलरी मिल रही है अभी?
हमें तो पहले मिलती थी दो हज़ार, उसके बाद हमने स्ट्राइक झगड़ा शगड़ा किया इनसे।
यानी कंट्रेक्चुअल बेस पे लगे हुए हैं आप यहाँ?
नहीं नहीं, हम कॉन्ट्रैक्ट बेस पर नहीं लगे थे, हम लगे थे एसडीएफ में पहले।
क्या? अच्छा।
जब हमें दो हज़ार मिलता था हम एस डी एफ में, उसके बाद इन्होंने वो कैजुअल लेबर हमें रखा, फिर तीन हज़ार देने लगे, फिर सैंतीस सौ पचास इन्होंने किया।
CasualLabour कैजुअल
मगर तब जब है ना, अब हमने इधर स्ट्राइक की, दो चार दिन हमने स्ट्राइक की, फिर सैंतीस सौ पचास किया। फिर उसके बाद हमने कोई एक अ, साल अ, उसी पर गुजारा किया। उसके बाद फिर हमने स्ट्राइक की, स्ट्राइक करके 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 तो पाँच हज़ार फिर उन्होंने हमें सैलरी दी।
अभी क्या दिक्कत आ रही है मतलब ये?
तो अभी ये जो ये जो कोविड चल रहा है, कोविड के ये जो कोरोना चल रहा है, दो साल से अभी दूसरा साल चल रहा है। पिछले साल भी इधर चल रहा था, पिछले साल भी हम काम काम कर रहे थे इसमें, तो इस साल भी कर रहे हैं। मगर इस साल तो हमें दिक्कत आ रही है, ये बहुत सख्त दिक्कत आ रही है हमें। ये जो अंदर से जो कचरा आता है, ये जो बाहर जमा हो जाता है।
यानी कोविड के सेंटर से जो अंदर से कचरा या पूरे हॉस्पिटल से जो भी आता है, ये सब आपको उठाना पड़ता है।
हाँ। हाँ, पूरा जो हॉस्पिटल का कचरा आता है ये हमें उठाना पड़ता है, क्योंकि इन्होंने वो गाड़ी, प्राइवेट गाड़ी कॉन्ट्रैक्ट पर लगाई है, उसको तो पैसा दे रहे हैं ये कि वो उठाने का, तो वो हमसे उठवा रहे हैं।
वरना आपका सिर्फ ये काम है कि मतलब अंदर से जो साफ सफाई करनी है वो यहाँ पर छोड़ देना है आपने।
हाँ, यहाँ छोड़ना वो हमारा काम है।
हाँ, हमें वो पोलोथीन में भर के तो यहाँ पर रखना है। तो वो
उसके बाद इधर से कौन उठाता है उन सब चीज़ों
इधर से वो गाड़ी जो लगाई है इन्होंने, हाँ, वो तो लोड अनलोड गाड़ी वाले को करना होता है, लोड अनलोड।
मतलब उन्हीं के लोग उठाएंगे।
हमने उनके साथ बात भी की थी एक बार, वो बोल रहे हमें दे नहीं रहे ये वो, तो आप ही आप नहीं भरना है। तो किफ़ायतुल्लाह साहब भी बोल रहे हैं, बोल रहा सुपरिटेंडेंट साहब का आर्डर है कि आपने ये लोड गाड़ी इसको करके देनी है। हमें अंदर तो आधा काम छोड़ना पड़ता है, फिर आना पड़ता है बाहर, फिर इधर वो गाड़ी लोड करनी पड़ती है, फिर वो गाड़ी लोड जाती है। कहीं दिन इधर वो कचरा जो है ना, चार चार पाँच पाँच दिन इधर जमा रहा।
तो डर नहीं लगता आपको, मतलब कोई पीपी किट नहीं, कोई भी इस तरह की यूनिफॉर्म नहीं जिससे आप वो काम कर सके, ताकि फिर उसके बाद जो आप अपने आप को भी सुरक्षित रख सके और परिवार को भी सुरक्षित।
जी, वो हमें मौका ही नहीं देते हैं वो किट मांगने की। अगर हम वो मांगे नहीं जी चलो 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 बाहर गाड़ी आई है वो जल्दी भरो, नहीं तो सुपरिटेंडेंट साहब वो डांटेगा ये वो, हमें डांट पड़ती है। इनको डांट बहुत वो करते हैं, कहते हैं कि, कि आप काम क्यों नहीं करते।
चलिए, यहाँ के जो इंचार्ज हैं, जिन लोगों ने, क्या नाम है आपका, क्या चीज़ें हो रही है, मतलब कि आपके सामने आपने डिमांड नहीं रखी यहाँ के प्रिंसिपल से, या ये सब चीज़ें आपके पास भी पीपी किट नहीं है, कुछ नहीं है, तो डर नहीं लगता है मतलब ये सब?
मेरा नाम किफ़ायतुल्लाह है सर। हाँ हाँ सर, हाँ। नहीं नहीं सर, डर तो लगता है। तो अब जो सर ये हमारे बंधु को ये बहुत बड़ी दिक्कत जो आ रही है, ये जो ऊपर से जो वेस्ट आता है, पीछे जो डंपिंग एरिया है सर, उसमें इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्टर भी रखा है, उसको गंद उठाने का कॉन्ट्रैक्ट है। मगर मुझसे कहा गया है कि इनको ये इनसे ही उठवाओ। तो इनको आधा काम छोड़ के इनको बाहर लाना पड़ता है सर। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और सर, और दूसरी प्रॉब्लम हम चाहते हैं, हम यही है कि जो जो, जो तीस या चालीस हज़ार या बीस हज़ार महीने का लेगा, वो खुद अपने बंदे लगा के इसको लोड करवाएगा सर।
तो आप आप क्या चाहते हैं मतलब? मतलब कौन जो यहाँ से सामान वगैरह
जो यहाँ से वेस्ट सर, जर्नल वेस्ट जो यहाँ से लिफ्ट करता है सर।
तो इससे पहले नहीं होता था ये सब यहाँ?
नहीं सर, इससे पहले था तो इससे पहले भी हम ही नहीं किया सर। इससे पहले हम दो तीन सालों से यही कर, करते आ रहे हैं सर।
मतलब अब कोविड के बीच में आपको डर लग रहा है?
डर तो लग रहा है सर, हमारे भी छोटे छोटे बच्चे और उतनी भी सैलरी भी नहीं है, पाँच हज़ार पे हम सफ़र कर रहे हैं सर। हमारे घर नहीं चल रहे हैं, हम और हमारे हमारे जो इशू है, कुछ मसले हैं इनके साथ, जैसे बूट हो, होने चाहिए, गम बूट होने चाहिए सर, ये सब क्या बोलते हैं, वेस्ट, ये जो वेस्ट होता है नीचे उसमें घुसना है, उठाना है, सब कुछ प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए सर। हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं, बाकी हमने हायर अथॉरिटी से बात की है तो लेकिन उधर से कुछ नहीं आया अभी, सुनता कोई नहीं है सर।
मतलब सुनता कोई नहीं। चलिए, ये हैं सफाई कर्मचारी हॉस्पिटल के, जिस तरह से इन्होंने बताया कि हम हॉस्पिटल में दिन रात कोविड या जो भी वार्ड वगैरह हैं उन सब में सफाई कर रहे हैं और साथ में हमें जो है यहाँ से भी गंदगी उठानी पड़ रही है। पहले भी ये उठा रहे हैं, लेकिन इन्होंने बताया कि जिस तरह से टेंडर हुआ है और साथ में ये डिमांड भी कर रहे हैं, कम से कम हायर अथॉरिटी प्रिंसिपल जो भी हैं यहाँ के सुपरिटेंडेंट, उन सब लोगों को एक नज़र देनी चाहिए, इन सब चीज़ों पे ध्यान रखना चाहिए ताकि इन लोगों को पीपी किट वगैरह भी मिले और जो इन्होंने डिमांड की कि कम से कम हमारी सैलरी या तो बढ़ जाए या तो फिर कोई एक्शन लिया जाए, या जो यहाँ से गाड़ी में कचरा उठाता है वही लोग जो हैं उठाएं ताकि हमें जो है बाहर ना आना पड़े और अंदर की सफाई हम लोग कर सकें, क्योंकि इनके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है, अंदर का काम छोड़कर भी इनको बाहर से गंदगी उठानी पड़ती है। फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं, यूँ तो आपने देखा होगा हर कोई गंदगी देखकर मुंह मोड़ देता है, लेकिन ये लोग जो है कड़ी धूप में भी लगे होते हैं और हॉस्पिटल के अंदर अपनी जान जोखिम में डालकर बिना पीपी किट के और वार्डों की सफाई कर रहे हैं और जगह जगह बाथरूम जो भी चीज़ें हैं उन सब चीज़ों का ध्यान रख रहे हैं। तो फिलहाल देखते रहें अब आगे एडमिनिस्ट्रेशन हॉस्पिटल की क्या कदम उठाती है, आने वाला समय ही बताएगा। तो फिलहाल देखते रहें यूं जम्मू परिवर्तन। मैं विकास मन्हास, डोडा।